दोस्तो आज ये इस वीडियो मैं आपको इसकिन के एट टिप्स के बारे में बताऊँगा तो आप मात्र 15 मिनिट में जवरदस्त गुलो ला सकते हैं इन घरोलू निस्कों से तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको बताता हूँ कि आपको अपने चेरे की दाग दब्बे और चेरे पर रंगत लाने के लिए क्या करना होगा आप अपने चेरे की रंगत को कैसे सुधार सकते हैं तुचा को साफ तुचा की चमक बापस पाने के लिए क्या कर सकते हैं तो आपके इन दोनों सवालों का जवाब हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं चलिए जानते हैं इसकिन पर ग्लो लाने का जवर्दस गरिलुनुस्का चेहरे को खुबसूरत बनाने के लिए उसकी प्रॉपर केर करनी पड़ती है गर्मियों में ग्लोइंग इसकिन पाने के लिए आप दई सहत और बेशन की मदद ले सकते हैं इन सभी से तैयार एक निकार और चमक पाने के लिए चार इंग्रेडियंट से बना ये फेस पैक आपके इसकिन टोन में सुधार करेगा तो चेहरे पर लगाने की विदी जान लीजे इसे आप चेहरे के साथ पूरी बॉड़ी भर भी लगा सकते हैं यान कि आप अपने हातों पर पैरों पर और अ साथ साथ प्रवावित एरिया में इसे लगाईए पंदर मिनट के लिए इसको छोड़ दीजे और फिर पांस से साथ मिनट हलके हातों से स्क्रब कर लीजे नार्मल पानी से मूं को दोलें और पैट ड्राई कर लें आपको पैड़ाम जट से देखने को मिलेगा इस फेस पैक ग्लोइंग स्किन के लिए बेहद लापकारी होता है इसमें मौझूद चार इंग्रेडियन्ट हमारी तुचा को निखाने में मदद करते हैं चारो समग्रियों के गुण साथ में मिलकर चेरे पर चमक और ताजगी लाते हैं बेसन जहां चेरे की टैनिंग को दूर करता है औ अलावा सहत के एंटी मैक्रोब्रियल और एंटी इंफ्लेमेटरी गुण बेजान अनिवल स्किन टोन को सुधाने में मदद कर सकते हैं इसमें पाए जाने वाले पोसक तत्तों से तुचा की कई समस्याओं जैसे धाग दब्बे कील मोहा से और जूरियां कम होने में मदद मि दी वे आपको समझ में आ गई होगी और आपको इस फेस्पेक को बनाने के लिए चार चीजों की जरूरत पड़ेगी तो वे चार इंग्रेडियंट कौन-कौन से हैं वे जान लीजे धही सहत बेशन और गुलाब जल तो इन सबी चीजों को बरावर-बरावर मात्रा में एक कटोरी में मिलाकर एक पेश्ट बना लीजे और आप अपने सरीर के किसी भी प्रावित एरिया पर चाहे वो चेरा हो गर्दन हो हाथ हो या पैर हो कहीं पर भी एपलाई कर सकते हैं और इसकिन को खूबसूरत बना सकते हैं और इसकिन पर गलो ला सकते हैं इसकिन पर होने वा कर दो कर दो करने दे हूड़ को सेयर